Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ केक की बहुत ही आसान रेसिपी। ये chocolate cake है, लेकिन हमने इसे बिना चॉकलेट के बनाया है। बहुत ही आसान रेसिपी है। सभी टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और एंड तक देखें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने सेवन इंच का केक टिन लिया है। इसको हम बटर के साथ ग्रीस कर लेंगे। आप घी या ऑयल के साथ भी कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हमें इसे ग्रीस करना है। थोड़ा सा मैदा डालकर डस्टिंग कर लेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर बटर पेपर भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने बटर पेपर नहीं लगाया है। आज हम केक का बैटर ब्लेंडिंग जार में तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने ब्लेंडिंग जार ले लिया है। आप चाहें तो विस्कर से भी कर सकते हैं, लेकिन आज हम केक का बैटर ब्लेंडिंग जार में ही तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ कप दूध लिया है। दूध को हम इस तरह से ब्लेंडिंग जार में डाल लेंगे। दूध यहाँ पर मैंने रूम टेम्परेचर पे लिया है। वन फोर्थ कप यहाँ पर हम रिफाइंड ऑयल ऐड कर रहे हैं। रिफाइंड ऑयल के अंदर कोई भी स्मेल नहीं होनी चाहिए। जिस तरह के आप सरसों का तेल इसके अंदर बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। अब यहाँ पर मैंने वेनिला एसेंस लिया है, तो हाफ़ टी स्पून के करीब हम वेनिला एसेंस डाल देंगे। आप चॉकलेट एसेंस भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर एक कप पाउडर शुगर का ऐड किया है। चीनी को मिक्सर में हम पीस कर उसे छान कर यूज़ कर सकते हैं, तो मैंने वैसे ही लिया है। अब हम इसके अंदर मैदा ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने one cup plus one fourth cup मैदे को ऐड किया है। मैदे को मैंने पहले से छान कर लिया है। देखिए वन फोर्थ कप मैदे का मैंने फिर से डाल दिया है। अब यहाँ पर one fourth cup cocoa powder लिया है। कोको पाउडर को भी हमने ब्लेंडिंग जार में डाल लिया है। तो चलिए अब हम इसे एक बार ब्लेंड कर लेते हैं। देखिए मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे बाउल में निकाल लेते हैं, क्योंकि अभी हमने इसके अंदर बेकिंग पाउडर वगैरह ऐड नहीं किया है। तो मैं इसे इस तरह से बाउल में निकाल लूँगी और हम इसकी कंसिस्टेंसी भी चेक कर लेंगे कि हमें इसके अंदर कितना मिल्क या पानी आप डालना चाहे तो पानी भी डाल सकते हैं। दोस्तों ये बिल्कुल आपके ऊपर है कि आपको इसका बैटर दूध से तैयार करना है या फिर पानी से। आप पानी डालकर भी केक का बैटर तैयार कर सकते हैं। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मुझे थोड़ी सी थिक लग रही है, तो थोड़ा सा हम इसके अंदर दूध ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दूध लिया है, वो इसके अंदर डाल देंगे। हमें एकदम से बहुत ज़्यादा दूध ऐड नहीं करना है। इस तरह से मिक्स कर लेंगे। दूध को हमें थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है। केक का बैटर बनाते वक्त एक बात का ध्यान रखिए कि केक का बैटर ना तो ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। अब यहाँ पर हम one and half teaspoon baking powder और हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि अगर केक का बैटर बहुत पतला होगा तो उसे बेक करने में बहुत टाइम लगेगा और अगर केक का बैटर थिक होगा तो केक हार्ड बनेगा। तो इस बात का ध्यान रखिए कि केक का बैटर एकदम सही कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। तो चलिए अब हम इसे केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सारे बैटर को हम केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अब इसे एक दो बार अच्छे से टैप कर देंगे ताकि जो इसके अंदर एक्स्ट्रा एयर है वो बाहर निकल जाए। कढ़ाई को हमने नमक डालकर पहले ही प्रीहीट कर लिया है। तो देखिए लो फ्लेम पे मैंने इसे प्रीहीट कर लिया था। अब केक टिन को कढ़ाई के अंदर रखेंगे और इसे ढककर लो फ्लेम पे बेक करेंगे। 30 से 40 मिनट तक हम इसे अच्छे से बेक करेंगे। देखिए 30 मिनट में मैंने चेक किया था, तब ये बेक नहीं हुआ था। अब मैं 45 मिनट पे इसे चेक कर रही हूँ। देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकला है। अगर आपका टूथपिक इस तरह से क्लीन निकलता है तो इसका मतलब केक बहुत अच्छे से बेक हो गया है। अगर इस तरह से टूथपिक क्लीन ना निकले तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और बेक कर सकते हैं। केक को बाहर रखे हुए एक घंटा हो गया है और केक पूरी तरह से ठंडा हो गया है तो नाइफ से इस तरह से इसके किनारों को छुड़ा लेंगे। अब प्लेट को केक टिन के ऊपर रख के इस तरह से केक टिन को उल्टा कर देंगे और इसे डीमोल्ड कर लेते हैं। देखिए केक बहुत अच्छे से बेक हुआ है और बहुत ही स्पंजी केक तैयार हुआ है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा डेकोरेट करने वाली हूँ। इस केक को डेकोरेट करने के लिए मैंने व्हिप क्रीम का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है दोस्तों। तो उसके लिए जो चीज़ें मैंने ली हैं वो घर से ही ली हैं, तो चलिए वो देख लेते हैं। यहाँ पर केक को डेकोरेट करने के लिए मैंने चॉकलेट का इस्तेमाल नहीं किया है दोस्तों। ये chocolate ganache है, लेकिन मैंने इसे कोको पाउडर के साथ बनाया है। अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। इसी गनाश के साथ मैंने chocolate cake और Dora cake की रेसिपी पहले भी शेयर की है दोस्तों, तो आप उसे भी ज़रूर देखिए। तो देखिए मैंने केक को टर्न टेबल के ऊपर रख लिया है और बस हमें इस तरह से गनाश को केक के ऊपर लगाना है। अगर आपके पास पैलेट नाइफ नहीं है तो आप स्पून से या फिर बच्चों का जो स्केल आता है उससे भी इस तरह से लगा सकते हैं। बहुत ही आसानी से गनाश पूरे केक के ऊपर लग जाता है। तो देखिए इस तरह से पूरे गनाश को हम केक के ऊपर लगा देंगे। ये बहुत ही आसान और सिंपल रेसिपी है, आप इसे कभी भी घर में बना सकते हैं। और काफ़ी जगह पर चॉकलेट कंपाउंड नहीं मिल पाता है, तो इसलिए मैंने कोको पाउडर के साथ इस गनाश को तैयार किया था। कोको पाउडर से बना हुआ गनाश इतना टेस्टी है कि आपको बिल्कुल भी पता नहीं लग पाएगा कि इसके अंदर हमने चॉकलेट नहीं डाला है और इसे हमने कोको पाउडर से तैयार किया है। तो देखिए इस तरह से हम नाइफ़ से अच्छे से इसे क्लीन कर देंगे। जितना हो सके उतनी फिनिशिंग लाने की पूरी कोशिश करेंगे। जब आप इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग करें तो आप पैलेट नाइफ़ को कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लें। उसके बाद इस तरह से देखिए फिनिशिंग करेंगे तो बहुत अच्छे से इसकी फिनिशिंग हो जाती है। थोड़ा सा गनाश मेरे पास इस तरह से बच गया है, इसको इस तरह से विस्कर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मैं पाइपिंग बैग के अंदर भर लूँगी। यहाँ पर मैंने एम वन नोज़ल ली है और इसको पाइपिंग बैग के अंदर लगा लिया है और इस तरह से बचे हुए गनाश को हम इस तरह से भर लेंगे। दोस्तों अगर आपके पास नोज़ल नहीं है और आप नोज़ल की तरह से डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो मैं आप लोगों के लिए होममेड नोज़ल का वीडियो बहुत जल्द लेकर आने वाली हूँ।
अगर इस रेसिपी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आप पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि बहुत जल्द आपके क्वेश्चन का रिप्लाई कर सकूँ। केक को और सुंदर बनाने के लिए यहाँ पर मैंने थोड़े से सिल्वर और गोल्डन बॉल्स भी लिए हैं। ये शुगर बॉल्स हैं, आप इन्हें आसानी से खा सकते हैं। ये आपको वहाँ से मिलेंगे जहाँ पे केक का रॉ मटेरियल मिलता है, वहाँ से आपको बहुत आसानी से मिल जाते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने कुछ चेरीज़ ली हैं तो चेरी भी इस तरह से लगा देंगे। मैंने इसकी डेकोरेशन बहुत ही सिंपल तरीके से की है। आप अपनी पसंद से जैसे चाहे इसकी डेकोरेशन कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी केक तैयार होता है। आपको ये आसान chocolate cake की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएँ और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखिए, बहुत ही खूबसूरत केक तैयार हो गया है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।